हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में हड़प्पा सभ्यता के आर्थिक जीवन के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आर्थिक जीवन। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण बात यह आती है कि सिंधु घाटी सभ्यता की कृषि कैसी थी, ठीक है। तो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको मैं यहाँ पे दे देती हूँ कि सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से ही ये स्पष्ट है कि यह सभ्यता सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों के किनारे स्थित थी, ठीक है ना। तो क्या हुआ कि जब भी नदियों में बाढ़ बाढ़ आती थी तो बाढ़ के द्वारा जो मिट्टी बहा कर लाई जाती थी वह बहुत ही उपजाऊ मिट्टी होती थी, जिसे जलोढ़ मिट्टी कहा जाता है। तो इस जलोढ़ मिट्टी से क्या हुआ कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं उनको उनकी जो यहाँ की जो मिट्टी है वह है बहुत ज़्यादा उपजाऊ हो गई थी और सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने यहाँ पर अच्छे से कृषि करी थी, खेती करी थी और इसी खेती के आधार पर इतनी बड़ी सभ्यता के लोग अपना जीवन यापन कर रहे थे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं वो कृषि में काफ़ी उन्नत थे, काफ़ी बड़े स्तर पर यहाँ पे खेती होती थी, जिसके कारण जो जो हमारी सिंधु घाटी सभ्यता है या फिर इसको अपन हड़प्पा सभ्यता भी बोलते हैं, ये एक नगरीय सभ्यता बन गई थी, ठीक है ना। तो देखिएगा सबसे जो महत्वपूर्ण बात थी वो क्या थी कि खेती इतने विस्तृत अर्थात इतने ज़्यादा क्षेत्र पर की जाती थी कि अनाज है वो लोग बाग दैनिक उपयोग में लेके भी बचाते थे, अर्थात अधिशेष होता था, उपयोग में लेने के बाद भी अनाज बचता था, ठीक है ना। तो देखिएगा हम स्टार्ट करते हैं कृषि। तो हड़प्पा सभ्यता के आर्थिक विकास का मूल आधार कृषि उत्पादन में अधिशेष, अधिशेष क्या बताया हमने, उपयोग में लेने के बाद बचा हुआ भाग। तो हड़प्पा सभ्यता के आर्थिक विकास का मूल आधार क्या था, अधिशेष था, ठीक है। इस काल में कांसा नामक धातु के औजार, के औजारों को अनाज की खेती करने में काम लिया जाता था, ठीक है। कांसा आप देखिएगा कई बार कांसा के बारे में पूछ लेते हैं। तो ये जो कांसा ये एक मिश्र धातु है और ये धातु तांबा की तुलना में ज़्यादा मजबूत होती है। आप देखिएगा सबसे पहले जो धातु थी मनुष्य के द्वारा प्रयोग में ली गई वह क्या था, तांबा। और तांबा किससे मिलके बनता है, तांबा प्लस जस्ता। और कांसा तांबा प्लस रांगा से। तो कांसा, कांसा ये किससे मिलके बना, तांबा प्लस रांगा से।
अब देखिएगा, कांसा के उपकरणों से खेती एक विस्तृत क्षेत्र पर होने लगी, जिससे अनाज की मात्रा में भी बढ़ोतरी हुई तथा लोगों के पास अनाज की मात्रा बचने लगी। जब कृषि में बढ़ोतरी हुई तो जनसंख्या में बढ़ोतरी हुई तथा व्यापार वाणिज्य में भी काफ़ी वृद्धि हुई, जिसके फलस्वरूप नगरीकरण में विकास हुआ। कपास का पहली बार उत्पादन हड़प्पाई लोगों ने किया था। मेसोपोटामिया के लोग कपास को सिंडन कहते थे। कई बार क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है ये कि सिंडन किसे कहा गया है, वो है मेसापो-, मेसोपोटामिया के लोगों द्वारा कपास को कहा गया, एक नाम है सिंडन, ठीक है। यहाँ के लोग वैसे देखें तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं वो नौ प्रकार की फसलों से परिचित थे और नौ प्रकार की फसलों में भी जैसे गेहूँ और जौ हैं वो उनकी मुख्य फसल थी। तो जैसे क्वेश्चन आ जाए कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख फसलें कौन-कौन सी हैं, तो वो हैं गेहूँ और जौ, ठीक है। अब जैसे कि हम यहाँ पे देखें जो फसलें थी वो प्रमुख कौन-कौन सी फसलें थी, गेहूँ, जौ, मटर, बाजरा, कपास, सरसों, तरबूज, राई, तिल, दालें आदि क्या हैं वहाँ के अनाज की प्रमुख, इन अनाजों की प्रमुख खेती होती थी। लेकिन गेहूँ और जौ सिंधु घाटी सभ्यता की महत्वपूर्ण फसल थी, ध्यान में रखना है, ठीक है ना। अब देखिएगा अगली एक इम्पोर्टेंट बात और है, गन्ना, जिसे ईख भी कहा गया है। तो गन्ने अर्थात ईख के बारे में सिंधु घाटी सभ्यता के लोग नहीं जानते थे। और लोथल तथा चावल के, सॉरी, लोथल से चावल के साग से मिले, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए हमने यहाँ पर ये चीज़ ऐड करी है कि चावल के साग से कहाँ से मिले हैं, लोथल से। और धान की भूसी के साग से कहाँ से मिले हैं, रंगपुर से। और रागी और ज्वार के साग से कहाँ कहाँ से मिले हैं, रोजदी से, ठीक है ना। इसको आप अच्छे से यहाँ पे देखिएगा। अब देखिए जैसे कृषि है तो कृषि में क्या हुआ, बढ़ोतरी हुई, तो इससे क्या हुआ, व्यापार वाणिज्य में वृद्धि हुई और जनसंख्या में वृद्धि हुई। और फिर क्या हुआ, व्यापार वाणिज्य और जनसंख्या में वृद्धि हुई तो नगरीकरण में भी विकास हुआ था। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता में गेहूँ की प्रजातियाँ, तो गेहूँ की तीन प्रजातियों के बारे में हड़प्पाई लोगों को जानकारी प्राप्त थी, वो कौन-कौन से थे कई बार पूछ लेते हैं, देखिएगा students. Triticum aestivum, Triticum compactum, Triticum sphaerococcum, ठीक है, ये तो थी गेहूँ की प्रजातियाँ। अब देखिएगा जौ की प्रजातियाँ, तो जौ की कौन-कौन सी प्रजातियाँ थी, होर्डियम वल्गेरे, होर्डियम तुटू तुडुम वलगेरे। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कौन सी प्रजाति है ये, सॉरी ये पर, जैसे ट्रिटिकम एस टी वन है, ये गेहूँ की प्रजाति है, फिर जौ की प्रजाति है, ठीक है ना। देखना आपको अच्छे से देखना इस चीज़ को। अब देखिएगा मटर, तो मटर की एक प्रजाति थी ब्रंसिका जुस्सी। अब देखिएगा कृषि क्षेत्र, तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को फसल को बदल बदल कर बोने अर्थात बदल बदल कर बोने तथा उर्वरता को बनाए रखने की पद्धति की जानकारी थी। कालीबंगा से प्राक हड़प्पाकालीन जूते हुए खेत के साक्ष्य में दो फसलों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। खेती का समय अक्टूबर नवंबर से अप्रैल मई था, ठीक है ना। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का जो खेती का समय है वो क्या था, एक तो था अक्टूबर नवंबर से लेके या भाई अक्टूबर में या फिर नवंबर से बो, बोया जाता था, जो अप्रैल मई में होता था, जैसे कि आज की रबी की फसल, ठीक है। अन्नागारों की संख्या से कृषि विकास का पता चलता है, क्योंकि भाई जितने भी सिंधु घाटी सभ्यता के अपन जो भी जानकारी प्राप्त करते हैं वो किससे करते हैं, पुरातात्विक स्रोतों से, है ना। क्यों? क्योंकि जो साहित्यिक स्रोत मिले हैं वो पढ़े नहीं गए, इसीलिए तो हम सिंधु घाटी सभ्यता को आधे ऐतिहासिक काल में रखते हैं। तो जो अन्नागार मिले हैं उनके आधार पर हम अंदाजा लगा लगाते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में क्या है, कृषि का विकास था, विस्तृत क्षेत्र पर कृषि होती थी, ठीक है। अफगानिस्तान में शोर्तुघई नामक हड़प्पा स्थल से नहरों के कुछ अवशेष मिले हैं, लेकिन नहरों के प्रमाण सीमित मात्रा में मिले हैं, ठीक है ना। तो नहरों के प्रमाण न के बराबर मिले, लेकिन जो अफगानिस्तान का शोर्तुघई नामक जो स्थल है वहाँ से कुछ अवशेष मिले हैं, या शोर्तुघई या फिर सूरतगई से। अब देखिएगा जो नहरों के प्रमाण हैं वो सीमित मात्रा में मिले हैं, तो हो सकता है कि भाई जो सिंचाई का कार्य वह कुओं से प्राप्त पानी से होता था। इसके अलावा धौलावीरा जो कहाँ पे है, गुजरात में, हमने धौलावीरा के बारे में पढ़ा है, तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो स्थल हैं उसका वीडियो हमने पहले बनाया हुआ है, आप देखिएगा। तो धौलावीरा से मिले जलाशयों का प्रयोग संभवतः कृषि के लिए जल संचयन के लिए किया जाता था, ठीक है ना। अब देखिएगा एक चीज और है इम्पोर्टेंट, अनाज पीसने के लिए काम ली गई चक्कियाँ। तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो अनाज के लिए जो अनाज से जो आटा पीसा पीसा जाता था उसके प्रमाण मिले हैं। तो देखिएगा भोजन तैयार करने की प्रक्रिया में अनाज पीसने के यंत्र तथा उन्हें आपस में मिलाने, मिश्रण तथा पकाने के लिए बर्तनों की आवश्यकता थी। तो ये बर्तन पत्थर, धातु तथा मिट्टी से बनाए जाते थे। हड़प्पा स्थल मोहनजोदड़ो, ठीक है ना। तो सिंधु घाटी सभ्यता मान लो, हड़प्पा स्थल मान लो, एक महत्वपूर्ण नगर था मोहनजोदड़ो। इसमें उत्खननों से अवतल चक्कियाँ बड़ी संख्या में मिली हैं। ये अनाज पीसने का एकमात्र साधन प्रतीत होती हैं। तो देखिएगा ये जो चक्कियाँ हैं इनके बारे में कई बार पूछ लेते हैं इनकी आकृति कैसी है, तो ये अवतल चक्कियाँ हैं। वो कहाँ से प्राप्त हुई हैं? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं। अब देखिएगा दो प्रकार की चक्कियाँ यहाँ से मिली हैं। एक वे हैं जिन पर एक दूसरा छोटा पत्थर आगे पीछे चलाया जाता था जिससे अनाज पीसा जाता था, तथा दूसरी वे हैं जिनका प्रयोग केवल सालन अर्थात तरी बनाने में किया जाता था, ठीक है ना, और जड़ी बूटियां और मसालों को कूटने के लिए किया जाता था। तो दो प्रकार की चक्कियां मिली हैं जिसमें एक में पत्थरों को आगे पीछे करते थे तो क्या होता था, आटा पीछा पीसा जाता था, और एक ऐसी चक्की है जिनका प्रयोग केवल तरी बनाने में अर्थात या फिर कोई जड़ी बूटियां और मसालों को कूटने के लिए किया जाता था, ठीक है। इन दूसरे प्रकार की चक्कियों को सालन पत्थर का नाम दिया गया है, ठीक है ना। तो जो तरी वाले हैं, जड़ी बूटियां पीसने वाली जो जो चक्कियां हैं उनको सालन पत्थर का नाम दिया गया है। अब देखिएगा कृषि से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य क्या क्या हैं। तो सिंधु प्रदेश पूर्व में बहुत ही उपजाऊ प्रदेश था। प्राकृतिक वनस्पति बहुत थी जिससे यहाँ अच्छी वर्षा होती थी। यहाँ के वनों से ईंट पकाने और इमारत बनाने के लिए लकड़ी बड़े पैमाने पर काटी जाती थी, जिसके कारण वनों का विस्तार सिमटता गया। कृषि आंतरिक तथा बाहरी व्यापार के संतुलन पर आधारित थी। एक साथ दो फसलों की खेती, हल का प्रयोग तथा फसलों की विविधता सिंधु प्रदेश की अनूठी विशेषता थी। सिंधु नदी में प्रतिवर्ष बाढ़ आती थी, जिसके कारण सिंधु प्रदेश की मिट्टी उपजाऊ थी। यहाँ से हमें कोई फावड़ा जैसा उपकरण नहीं मिला, परंतु लकड़ी के हल्के साख से हमें मिले हैं। कालीबंगा से जुते हुए खेत तथा बनावली से मिट्टी के हल जैसा खिलौना मिला है। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा से अनाज के भंडार मिले हैं। सिंधु सभ्यता के लोग तरबूज, खरबूजा, अनार, नींबू आदि से परिचित थे। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में सिकंदर ने कहा था कि सिंधु नामक स्थान सिंधु सभ्यता के उपजाऊ क्षेत्र में गिना जाता था। सिंधु नामक स्थान है वो सिंधु सभ्यता के उपजाऊ क्षेत्रों में गिना जाता था। हल्की रेखा के प्रमाण कालीबंगा से मिले तथा बनावली से जो कि उन्नत किस्म प्राप्त हुई है।
मुहरों पर किए गए रेखांकन तथा मृण मूर्तियाँ ये संकेत करती हैं कि लोगों को वृषभ के बारे में जानकारी थी और इस आधार पर पुरातत्वविद ये मानते हैं कि खेत जोतने के लिए बैलों का प्रयोग होता था। चोलिस्तान और बनावली से मिट्टी से बने हल के प्रमाण मिले हैं। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता में पशुपालन। तो सिंधु घाटी सभ्यता में पशुपालन का क्या रोल था, पशुपालन कैसा था, उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो पशुओं का प्रयोग है वह दैनिक जीवन तथा कृषि दोनों में किया जाता था, ठीक है ना। अब देखिएगा, स्टार्ट करते हैं हम। हड़प्पा के स्थलों से मिली जानवरों की हड्डियों में मवेशियों, पशुओं, भेड़, बकरी, भैंस तथा सुअर की हड्डियाँ शामिल हैं। ये सभी जानवर पालतू जानवर थे। अब देखिएगा जंगली जानवर कौन से थे? वरा है, सुअर, हिरण, घड़ियाल की हड्डियां भी यहाँ से मिली हैं। अब देखिएगा, हम ये तो नहीं जान पाए हैं कि हड़प्पा निवासी स्वयं इन जानवरों का शिकार करते थे या फिर अन्य आखेटक समुदायों से इनका मांस प्राप्त करते थे, ठीक है ना। हमें नहीं पता कि भाई ये खुद करते थे शिकार या फिर और दूसरा समुदाय था जिनसे ये मांस लेते थे, लेकिन खाते जरूर थे लोग। मछली तथा पक्षियों की हड्डियां भी मिली हैं। इस सभ्यता के लोग गाय, घोड़ा, बैल, भैंस, ऊंट, कुत्ता, खच्चर आदि जानवरों के बारे में भी काफ़ी अच्छे से जानते थे, ठीक है ना। तो पशुपालन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देख लीजिएगा। कालीबंगा से ऊंट की अस्थियां मिली हैं। कुब्बड़ वाला बैल सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का सबसे प्रिय पशु था। घोड़ा, घोड़े को पालने के स्पष्ट प्रमाण तो अभी तक नहीं मिले, लेकिन हाथी को पालतू जानवर मानने के प्रमाण प्राप्त हो चुके हैं। लोथल तथा रंगपुर से घोड़े की मूर्ति तथा सुरकोटडा से घोड़े के अस्थि पंजर प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो की मुहरों से एक श्रृंगी पशुओं का चित्र बहुतायत से मिला है। परिवहन के लिए पशुओं का प्रयोग होता था। पशु विनिमय का साधन थे, ठीक है ना। पशुओं का प्रयोग मांस में भी किया जाता था। गाय, ऊंट, घोड़ा, इन तीनों ही पशुओं का अंकन सिंधु घाटी सभ्यता की मुहरों पर नहीं मिलता, ठीक है ना। ये पशु मिलते हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आ जाए कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता की मुहरों पर गाय का अंकन मिला है, ऊंट का मिला है, घोड़ा का मिला नहीं, नहीं मिले इनके अंकन, इनके चित्र नहीं मिले। घोड़े के साक्ष्य लोथल, राणा हुंडई, सुरकोटडा आदि स्थानों से प्राप्त हुए हैं और पिटाक से भी घोड़े के साक्ष्य मिले हैं।
अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता है, उसमें सिंचाई के साधन क्या थे, सिंचाई कैसे होती थी। देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता इसमें नहरों के प्रमाण नहीं मिलते हैं, लेकिन सीमित मात्रा में नहरें थी भी और अपवाद स्वरूप जो नहरों का प्रमाण मिला वो है आपका शोर्तुघई से मिला है। और कुओं व जलाशय अर्थात तालाब का प्रयोग कृषि में किया जाता था। धौलावीरा से भी विशिष्ट जल प्रणाली के प्रमाण हमें प्राप्त हुए हैं। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता का व्यापार कैसा था, तो व्यापार है वह जल व स्थल दोनों माध्यम से होता था। मोहनजोदड़ो से सुमेरियाई नाव का अंकन मिला है, ठीक है। और जल कैसे, सॉरी जल जो मार्ग है उससे कैसे होता था व्यापार, नाव के द्वारा, और स्थल मार्ग से जानवरों द्वारा होता था, ठीक है ना। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता में आयातित वस्तुएं कौन सी थी। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं वो आयात किन वस्तुओं का ज़्यादा करते थे, तो आयातित वस्तुओं में प्रमुख वस्तु है चांदी, ठीक है। और निर्यातित वस्तुओं में अर्थात बेचते कौन सी थे, तो देखिएगा कार्नेलियन मनके, हाथी दांत, सूती कपड़ा और मोर, इनका विस्तृत तौर पर यहाँ पर इनको विस्तृत तौर पर उपजाया जाता था और बनाया जाता था। और इसी अब क्या है कि वो अपना काम लेते थे उतना लेते थे, बाकी का वो क्या करते थे, निर्यात करते थे। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता की महत्वपूर्ण धातुएं कौन सी हैं, सोना, चांदी, लकड़ी, सीसा, लाजवर्त मणि और तांबा। तो कई बार पूछ लेते हैं इनके बारे में कि कहाँ से क्या मिला है। तो कर्नाटक के कोलार से सोना प्राप्त हुआ है, चांदी अफगानिस्तान से, लकड़ी कश्मीर से, सीसा अजमेर से, लाजवर्त मणि अफगानिस्तान के बदख्शां से और तांबा राजस्थान के खेतड़ी से। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं वो किन किन देशों के साथ व्यापार करते थे। फारस की खाड़ी, मिस्र, मेसोपोटामिया आदि देशों के साथ व्यापार होता था। देखिएगा यहाँ पे सात होगा, हमने सात लिख दिया, सॉरी। अब देखिएगा दिलमुन, दिलमुन है इसको बहरीन भी कहा जाता था। बहरीन बिचौलियों का काम करता था, है ना, व्यापार में। तो दिलमुन अर्थात बहरीन, और बिचौलियों का काम कौन करता था, बहरीन, जो बहरीन है वो। और किस किस के बीच में बिचौलिए का काम करता था, सिंधु सभ्यता तथा मेसोपोटामिया के बीच व्यापार का के बिचौले का काम कौन करता था, बहरीन। बहरीन को हाथियों का देश कहा गया है। दूसरा नाम है सूर्योदय का देश। तो बहरीन को हाथियों का देश का भी कहा जाता है, बहरीन को सूर्योदय का देश भी कहा जाता है। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि सुतका गेंडोर को सिंधु घाटी सभ्यता के व्यापार का चौराहा कहा गया है? तो सिंधु घाटी सभ्यता के व्यापार का चौराहा किसे कहा गया है? सुतका गेंडोर। अब देखिएगा अगला है आपका सिंधु घाटी सभ्यता का शिल्प उद्योग। तो शिल्प उद्योग कैसा था? तो देखिएगा बालाकोट जो कहाँ पे है? बलूचिस्तान में। तो बलूचिस्तान बालाकोट में सीप जो बालाकोट है वो सीप उद्योग की दृष्टि से फेमस स्थल था। मोहनजोदड़ो से एक योगी की मूर्ति मिली है जिस पर तिपतिया सोल चित्रित है ना, तिपतिया सोल वो ओढ़े हुए हैं। इससे हमें पता लगता है कि यहाँ के लोग कढ़ाई से भी परिचित थे, ठीक है ना। तो सूती कपड़े से और कढ़ाई से, सीप उद्योग से, इन सबसे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बाग हैं वो क्या थे? परिचित थे। और लोथल तथा चन्हुदड़ों से मनके बनाने के कारखाने भी प्राप्त हुए हैं। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, अंत में मैं आपको बताऊंगी कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं वो कृषि से पशुपालन तक सिंधु घाटी सभ्यता को काफ़ी उन्होंने उन्नत बनाया था। हम कह सकते हैं कि कृषि से पशुपालन तक सिंधु घाटी सभ्यता का इतिहास काफ़ी उन्नत और विस्तृत था। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं वो काफ़ी उन्नत अवस्था में थे, वो आरामदायक जीवन अपना जी रहे थे। उनको ये नहीं था कि भाई खाने के लिए उनके पास अन्न नहीं है या फिर पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं। काफ़ी विस्तृत तौर पर यहाँ पर इन चीज़ों को उपजाया जाता था, इनको बनाया जाता था और वो लोग बाग अच्छे से व्यापार भी करते थे। तो इससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं, जो व्यापारी हैं, उनको व्यापार करने में फ़ायदा होता था, नुकसान नहीं था और देशों के साथ। सिंधु घाटी सभ्यता वो फ़ायदे में थी, ठीक है। तो देखिएगा हमने यहाँ पर इस वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता के कृषि और पशुपालन अर्थात आर्थिक जीवन के बारे में पढ़ा और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने स्थलों के बारे में, नगरों के बारे में, विस्तार के बारे में, सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के बारे में, सबके बारे में काफ़ी अच्छे से पढ़ा है। तो आप देखते रहिएगा और हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।